Hello friends, welcome to SSC Stenographer Zone. 500 शब्दों का यह dictation आपको 100 शब्द प्रति मिनट की गति से बोला जाएगा। यह dictation SSC के नवीनतम पैटर्न पर आधारित है और इसमें वाक्यांशों व शब्दों का चयन इस प्रकार से किया गया है जैसा कि आजकल SSC steno grade C के स्किल टेस्ट में अक्सर बोला जाता है। SSC के आगामी स्किल टेस्ट हेतु विशेष रूप से बनाए गए 80 व 100 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट के dictation पूरे मैटर के साथ हमारे मेंबर्स के लिए उपलब्ध हैं। हाई डेफिनेशन audio में शुद्ध व साफ प्रोनाउंसिएशन के साथ हमारे अनुभवी एक्सपर्ट्स द्वारा परीक्षाओं के लिए नवीनतम पैटर्न को ध्यान में रखकर तैयार किए गए मैटर के बावजूद हमारी मेंबरशिप की कॉस्ट काफ़ी अफोर्डेबल रखी गई है। हमारी इस प्रीमियम सीरीज़ को ज्वाइन करने के लिए वीडियो के नीचे दिए हुए ज्वाइन बटन पर क्लिक करें या अधिक जानकारी के लिए दिए गए व्हाट्सएप नंबर या ईमेल पर संपर्क करें। dictation शुरू होने में 10 सेकंड शेष हैं। पाँच सेकंड्स। स्टार्ट। उपाध्यक्ष महोदय, आज की स्थिति के संदर्भ में संयुक्त राज्य अमेरिका और शस्त्रों से सज्जित अन्य राष्ट्रों के हाथ में ही युद्ध और शांति की कुंजी है। उनकी ज़िम्मेदारी बहुत ज़्यादा है, लेकिन युद्ध और शांति के इस मामले में छोटा बड़ा हर देश चिंतित है। इसलिए हर देश को इसकी ज़िम्मेदारी उठानी चाहिए और इस उद्देश्य के लिए काम करना चाहिए। इन समस्याओं को कारगर ढंग से हल करने के लिए हमें गंभीर और अवैयक्तिक रूप से विचार करना होगा। केवल संयुक्त राष्ट्र ही अंततः इन समस्याओं को हल कर सकता है। इसलिए निरस्त्रीकरण के सभी प्रयासों का स्वागत होना चाहिए। संयुक्त राष्ट्र को ऐसे प्रयासों से घनिष्ठ रूप से जुड़ा होना चाहिए। निरस्त्रीकरण के प्रश्न पर विभिन्न स्तरों पर विचार किया गया है। उसका एक पहलू सामान्य निरस्त्रीकरण तथा परमाणु तथा ताप परमाणु शस्त्रास्त्रों के परीक्षण विस्फोटों को समाप्त करना है। जहाँ तक परीक्षण विस्फोटों का संबंध है, जिनेवा में हो रही समिति की बैठक में काफ़ी चर्चा हुई है। उसमें काफ़ी प्रगति हुई है।
वास्तव में ऐसा लगता है कि बहुत सी बुनियादी समस्याओं के बारे में सहमति हो गई है और इस समझौते को पूरा करने के लिए थोड़ा और प्रयास होना चाहिए। मेरा सुझाव है कि इस विषय पर अंतिम समझौता यथासंभव शीघ्र से शीघ्र हो जाना चाहिए। यह सही अर्थों में निरस्त्रीकरण नहीं है, लेकिन ऐसे समझौते से संसार को निस्संदेह राहत मिलेगी। जनसंहार के शस्त्रों का निर्माण पर रोक, संग्रह और उपयोग पर मनाही और परंपरागत शस्त्रों को क्रमशः सीमित करना भी निरस्त्रीकरण में शामिल होना चाहिए। मानी हुई बात है कि निरस्त्रीकरण इस प्रकार के चरणों में हो कि मोटे रूप में शस्त्र शक्ति का संतुलन बना रहे। इस काम में इसी आधार पर सफलता मिल सकती है और डर की व्याप्त भावना का सामना किया जा सकता है। इस बात को भी साफ तौर पर समझ लेना चाहिए कि निरस्त्रीकरण और नियंत्रण तंत्र साथ साथ चलने चाहिए। दोनों में से किसी को भी अलग अलग नहीं किया जा सकता। निरस्त्रीकरण का प्रश्न एक विशेषज्ञ समिति को सौंपने का प्रस्ताव किया गया है। वास्तव में विशेषज्ञ इस मामले पर पिछले कुछ वर्षों से विचार कर रहे हैं और हमें उनकी राय से लाभ हुआ है। विशेषज्ञ समिति को मामला सौंपने के कारण मुख्य समस्या टलनी नहीं चाहिए। ऐसा विलंब विनाशकारी होगा। यह भी संभव है कि जब संयुक्त राष्ट्र आयोग या दूसरी समितियाँ मुख्य प्रश्नों पर विचार कर रही हों तो किसी विशेष पहलू को विशेषज्ञों को सौंप दिया जाए। महत्वपूर्ण बात यह है कि अभी संयुक्त राष्ट्र को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि निरस्त्रीकरण को बढ़ावा देने के लिए पर्याप्त व्यवस्था है और यह व्यवस्था लगातार चालू रहनी चाहिए। अनेक वक्ताओं ने इस मंच से संसार की स्थिति का सर्वेक्षण किया है और विभिन्न समस्याओं पर अपने विचार प्रकट किए हैं। मैं जिसे मूल समझता हूँ, उसी पर ध्यान दूँगा।
स्वाभाविक है कि मेरे मन में अपने देश की समस्याएँ और विकास करने तथा अपने लोगों के निम्न स्तर को समाप्त करने की अत्यंत तीव्र इच्छा है।
स्टॉप।
दोस्तों, आशा है आपने इस dictation को अच्छी तरह से लिख लिया होगा। बेहतर गति और गलतियों को कम करने के लिए इसे पढ़कर मैटर के साथ मिलान ज़रूर करें और यदि संभव हो तो टाइप भी करें। मैटर का लिंक आपको पिंड कमेंट व डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। किसी भी तरह की हेल्प के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। dictation कैसा रहा हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ और हाँ, यदि आप SSC का स्किल टेस्ट देने जा रहे हैं तो SSC के आगामी स्किल टेस्ट हेतु विशेष रूप से बनाए गए 80 व 100 शब्द प्रति मिनट की गति से 10 मिनट के dictation पूरे मैटर के साथ हमारे मेंबर्स के लिए उपलब्ध हैं। अधिक जानकारी के लिए दिए गए व्हाट्सएप नंबर या ईमेल पर संपर्क करें।